Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे aloo sev namkeen और ये बिना बेसन बिना सूजी के बनाएंगे हम। और इस सेव को आप स्टोर करके रख सकते हैं एक साल के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। क्रिस्पी aloo sev को बनाने के लिए हमने यहाँ पे तीन आलू लिए हैं और ये बड़े साइज के आलू हैं और इनका कलर भी देख सकते हैं आप, एकदम वाइट है। और यहाँ पर हमने ये आलू चिप्स कटर लिया है और इसमें हमने aloo sev का ये ब्लेड लगा दिया है। अगर आपके पास ये ना हो तो आप कद्दूकस से भी बना सकते हैं। आलू को हमने पानी में ही रखा है जिससे कि ये काले ना हो। और ये देखिए इस तरीके से हम aloo sev बनाएंगे सेव मेकर से। तो इन्हें भी हम तुरंत ही पानी में डालते जाएंगे और आलू को हमें एक बार में लंबा लेना है जिससे कि लंबे सेव बनेंगे। और ये देख सकते हैं आप कितने लंबे सेव बने हैं। तो इस तरीके से हम आलू को ग्रेट करेंगे और हमने सभी आलू को ग्रेट करके तैयार कर लिया है। ये देखिए आलू में बहुत ज़्यादा स्टार्च है तो इन्हें हम तीन से चार बार साफ पानी में से निकालेंगे। और aloo sev बनाने की इस प्रोसेस में हमें आलू लच्छा को पाँच से छः घंटे के लिए पानी में भिगोने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए इस तरीके से हम इन्हें वॉश कर लेंगे। ये मैंने अभी इन्हें अच्छे से वॉश किया है। अब हम इनका पानी चेंज करेंगे। बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से हम इन्हें वॉश करेंगे जिससे कि आलू लच्छे टूटे ना। और पानी थोड़ा साफ़ होने लगा है तो अभी हम इसे दो बार और वॉश करेंगे जिससे कि सारा स्टार्च निकल जाए। और इन aloo sev को हमने चार बार पानी में से निकाल लिया है। अब हम इन्हें साफ़ पानी में डिप करेंगे। और यहाँ पर हमने एक कढ़ाई में पानी डाला है और इसे गर्म होने के लिए रख दिया है। और इसमें डालेंगे हम वन फोर टीस्पून से भी कम फिटकरी पाउडर यानी एलम पाउडर डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और पानी को बॉईल होने देंगे। यहाँ पर मैंने नमक नहीं डाला है क्योंकि मैं इसे फास्ट के लिए बना रही हूँ। आप चाहें तो इस स्टेज पर आप नमक भी डाल सकते हैं। और पानी अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम ये aloo sev इसमें डाल देंगे। और ये देखिए इस तरीके से फैलाकर इन सभी aloo sev को हम पानी में डालेंगे और मीडियम फ्लेम पर दो मिनट के लिए हम इन्हें बॉईल करेंगे। तो चम्मच से एक बार हम इन्हें हिला देते हैं जिससे कि ये सभी अच्छे से बॉईल हो सकें। और पूरे दो मिनट ही हम इन्हें पकाना है, इससे ज़्यादा हम इन्हें नहीं पकाएंगे। इस प्रोसेस से ये aloo sev namkeen एकदम वाइट कलर में बनेंगी और क्रिस्पी बनेंगी, बिल्कुल हल्दीराम जैसे। तो पूरे दो मिनट के बाद हम इन्हें चेक करेंगे तो ये हल्के सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इन्हें हम स्ट्रेन कर लेते हैं। और इन aloo sev को हम स्ट्रेन कर लेंगे इस तरीके से और दो मिनट के हम इसे स्ट्रेनर में ही रहने देंगे जिससे कि सारा पानी अच्छे से निकल जाए।
और अब हम इन्हें धूप में सुखाएंगे। और ये देखिए, इस तरीके से हम इन aloo sev को धूप में सुखाएंगे। मैंने इन्हें कॉटन क्लॉथ पे सुखाया है, आप इन्हें प्लास्टिक पर भी सुखा सकते हैं। जब ये ड्राई होंगे तो ये अपने आप ही उतर जाएंगी। और ये एक दिन की तेज़ धूप में सूख कर के तैयार हो जाते हैं, लेकिन धूप तेज़ ना हो तो आप इन्हें दो दिन की धूप ज़रूर लगाएं। और इस तरीके से हम इन aloo sev को बना लेंगे और एक साल के लिए आप इन्हें स्टोर करके रख सकते हैं। और दो दिन की धूप लगाने के बाद ये देखिए, ये aloo sev ऐसे दिखाई देने लगी हैं। तो ये एकदम वाइट बनी है। इस प्रोसेस से ही aloo sev बनाएंगे तो एकदम वाइट बनेगी। और इन्हें बनाने के लिए हमें नए आलू ही यूज़ करने हैं जो एकदम वाइट होते हैं। और अब हम बनाएंगे aloo sev namkeen, जिसे आप फास्ट में बना सकते हैं और फेस्टिवल पर भी बना सकते हैं, जो बिल्कुल हल्दीराम जैसी होगी। तो ऑयल को हमने गर्म होने के लिए रख दिया है और ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इन aloo sev को फ्राई करेंगे। और इन aloo sev की स्पेशल बात यह है कि आप इन्हें माइक्रोवेव में भी बना सकते हैं। तो आज हम इन्हें फ्राई करेंगे और अगर आप चाहते हैं कि मैं इसे माइक्रोवेव में बनाऊं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। ये देखिए, हमने दो सेव डालकर देखी है, ये ऊपर आ गई हैं। तो अब हम बाकी की सेव फ्राई करेंगे और जितनी ऑयल में एक बार में aloo sev आएंगी उतनी हम डाल देंगे। इस तरीके से हम इन्हें ऑयल में डाल देते हैं और ये तुरंत ही ऊपर आ गई हैं। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से ये aloo sev बनी है और इन्हें फ्राई करना भी बहुत आसान है क्योंकि ये जल्दी से फ्राई हो जाती हैं। तो तीस सेकेंड के लिए हम इन्हें ऑयल में रहने देंगे और अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। इससे ज़्यादा हम इन्हें फ्राई नहीं करेंगे वरना ये जल जाएंगी। तो अब हम इन्हें निकाल लेते हैं टिश्यू पेपर पर। इतनी लंबी aloo sev बन के तैयार हुई हैं। तो बिल्कुल मार्केट जैसी aloo lachha namkeen बन कर के तैयार हुई है। ये बादाम लिए हैं, काजू लिए हैं और ये करी पत्ता लिए हैं। तो इनकी क्वांटिटी आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं और इन्हें भी हम कम तेल में फ्राई कर लेंगे। तो ये जल्दी से फ्राई हो जाते हैं। तो मैंने इस तरीके से इन्हें फ्राई किया है। अब हम इन्हें मिक्स करेंगे। तो aloo sev namkeen में हमने ये ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर दिए हैं और अब हम इनमें नमक मिलाएंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार मिला सकते हैं। इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे और इसकी आवाज़ सुन सकते हैं आप कितनी क्रिस्पी बने हैं। तो ये हमारे घर पर बनी हुई aloo sev namkeen बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। आप इसमें चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं और बिल्कुल हल्दीराम जैसी aloo sev namkeen बनी है। तो ऐसे ही क्रिस्पी और टेस्टी aloo sev namkeen आप घर पर बना सकते हैं और इसे स्टोर करके रख सकते हैं और इस aloo sev namkeen को आप व्रत में भी बना सकते हैं। तो रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना ना भूलें। Thank you for watching.